अब यही तो हमको उसने आड़ी रहे ती सामा डाल दिया और बेचारा बुरा फसा भोला भाला किसान क्यूंकि दुकान किरायपार लेने के लिए एक नेटवर लाल गया तो किसान ने ये कहा कि हाँ हम दे देंगे दुकान लेकिन पहले आप आड़ी ले गया ये कहे के लिए चाहिए ये बताईए तो उसने क्या कल आड़ी लेके आएंगे लेकिन आप हजार रुपए रख लो किसान ने मना करा लेकिन हजार रुपए उसकी जिम में डाल दिये तो उसने काम दुकान नहीं देंगे बोला मत देना जब आड़ी दें तो देना लेकिन इसी बीच दुकान मालिक चला गया तो गोम के नड़वर लाल आया और दुकान की चापी बच्चे से मंगवा ली और दुकान खोल कर केट नाशक दवाय भर गया नकली वो भी फर्जी फर्जी दवाओ का जखीरा पूरा भर गया उसके बाद में जैसे तैसे पुलिस को खबर लगी पुलिस ने जब छापा मारा दुकान खोल कर देखा तो होश दंग रहे गया ये देखिए नकली दवाओं का जखीरा कीट नाशक की नकली दवाओं बनाने का पूरा जखीरा फर्दी ढकन, फर्दी लेबिल सब चीज़ हाला के मकान और दुकान मालिक से जब पूछा गया तो वो बहुत चक्का रह गया वो बेचारा कहने लगा मैंने कहा ता आरडी लेकर आओ लेकिन उसने कहा कल लेकर आएंगे सहाब हम बेगुना हैं हमें कुछ नहीं पता विस्तार से नदारा हम आपको दिखाते अब दुकान मालिक से पूछा तो क्या कहना था दुकान मालिक का आईए सुनते किराब करके रखिया किसे किराब ली थी अब यही तो हमको उसने आडी रहे थी सामा डाल दिया अच्छे बगर जाने पैचाने अपने किराब दुकान दे दी नहीं दी बात हुई वारी बात हुई तो उसने का हमें हजार उपे देंगे तो हमने कि चला ठीट है मगर हमने जब आडी देना तब डाल देना अब उसने आईता किया साम को लाया बच्चों समगा लिया पेर क्या हुआ अब उसनामा डाल गया आप लाजा आते हुआ हमको बता हुआ हुआ था इस पर काम है कल ही डाल की गया सामान आयो किस से इस चावी घर से मगा लिए घर कोई था नहीं लिजे थी उन्हें से मगा लिए किसान अंदूलन के चलते शासंग के निर्देशा नुसार, आज थाना छेतर खुतार में थाना धक्स जब किसानों से सववाद स्थापत कर रहे थे, उसी दवरान एक किसान की सूचना मिली कि थाना छेतर में मिलानी रोड के आसपास ग्राम सुनवा में एक व्यक्ति नकली प एक्सिश्टी साइड की 300 भरी बहुत लें 200 खाली बहुत लें वह बाइस सो पचास पैकेजिंग रैपर बरामद हुए साथी साथ यहां पर दो पैकेजिंग मशीन भी बरामद हुई है और वायर्स कंपनी के 290 पैकेजिंग रैपर बरामद हुए हैं मौके पर टाटल एलिस कंपनी के मार्केटिंग हेड को भी बुला लिया गया था और जिला क्रिशी विभाग को भी इसमें सूचना दे दी गई है और उसके बाद इसमें मुकदमा लिखा जा रहा है और आगे की आवश्यक वर्धाने कारवाई की जा रही है प्राव